Controversial reality show Bigg Boss 16 में कंटेस्टेंट को प्राइज मनी 50 लाख कर, करने का मौका मिला है, लेकिन इसके लिए मंडली के लोग प्रियंका चाहर चौधरी, अर्चना गौतम और शालीन भनोट को टॉर्चर करते नजर आएँगे। टीवी के controversial reality show Bigg Boss 16 के ग्रैंड फिनाले में अब महज कुछ ही दिन बचे हैं, जिसकी वजह से अब घर का हर सदस्य गेम मोड में आ गया है। जी हाँ दोस्तों, टीवी के controversial reality show Bigg Boss 16 के ग्रैंड फिनाले में अब महज कुछ ही दिन बचे हैं, जिसकी वजह से अब घर का हर सदस्य गेम मोड में आ गया है। मंडली हो या फिर गैर गैर मंडली, घर से जुड़ा हर कंटेस्टेंट सिर्फ खुद को ग्रैंड फिनाले में देखना चाहता है और इसके लिए सब अपनी गेम पर ध्यान दे रहे हैं। शो के चार कंटेस्टेंट फिनाले वीक में अपनी जगह पक्की कर चुके हैं। वहीं अब घर वाले को प्राइज मनी वापस पाने का मौका भी मिल गया है, जिसके लिए शो में एक टास्क होगा। हालाँकि यह टास्क कई बार हुआ है और इस बार निशाने पर प्रियंका चाहर चौधरी, अर्चना गौतम और शालीन भनोट होंगे। दरअसल बिग बॉस 16 के मेकर्स ने सोशल मीडिया पर एक प्रोमो शेयर किया है जो प्राइज मनी के टास्क का है। इस प्रोमो में देखा जा सकता है कि शो का हर कंटेस्टेंट लिविंग एरिया में बैठा है और बिग बॉस कहते हैं कि शो में 50 लाख रुपए वापस पाने के लिए एक मुकाबला करते हैं, जिसके लिए घर में मंडली गैर मंडली के बीच मुकाबला होगा। इसके बाद प्रोमो में आगे देखा जा सकता है या देख सकते हैं कि प्रियंका, अर्चना और शालीन एक एक पार्डियम के सहारे खड़े होते हैं और शिव, निमृत और स्टैन उन्हें हटाने की कोशिश करते हैं। इस दौरान मंडली के तीनों सदस्य उन्हें खूब टॉर्चर कर रहे हैं। शिव बार बार प्रियंका के मुंह पर साबुन वाला पानी फेंकते हैं तो वहीं शालीन के बाल निकालने तक की बात होती है। साफ है कि प्राइज मनी के लिए मंडली के लिए हर सदस्य हर हद पार कर रहे हैं, हर हद के पार हो जाएंगे। हालांकि प्राइज मनी के इस टास्क में एक ट्विस्ट भी होता है। शुरुआत में ही बिग बॉस द्वारा कह दिया जाता है कि मंडली में चार सदस्य हैं, लेकिन सिर्फ तीन लोग ही टास्क में हिस्सा ले सकते हैं। ऐसे में शिव, निमृत और एमसी स्टैन मिलकर यह फैसला लेते हैं कि वह सुम्बुल तौकीर खान को गेम से बाहर रखेंगे। हालांकि सुम्बुल इस पर जब बोलती हैं तो वे तीनों कहते हैं कि वे कोई रिस्क नहीं लेना चाहते। बता दें कि नॉमिनेशन टास्क में सुम्बुल ने सबसे ज़्यादा समय लिया था, जिस वजह से मंडली के लोग सीधा नॉमिनेट हो गए थे। धन्यवाद। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना न भूलें। हम आपको ऐसे ही नए अपडेट देते रहेंगे। धन्यवाद।